हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ऑनलाइन स्टडी में। दोस्तों आज हम bihar daroga का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर छः का जो है वीडियो करेंगे। दोस्तों अगर आप इस सेशन में पहली बार जुड़े हैं तो सेशन को शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर का पहला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म जो है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म जो है आपका सही सुमेलित है? तो दोस्तों भारत परिषद अधिनियम जो हुआ था अठारह सौ बिरानवे में, भारत परिषद अधिनियम जो हुआ था अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था, जिसमें कि आपका निर्वाचन का सिद्धांत था। भारत भारत परिषद अधिनियम के द्वारा निर्वाचन का जो सिद्धांत हुआ था अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। जिस तरह आपका भीरू जो है गधा से है, भीरू का संबंध गधा से, भीरू यानी कि डरपोक, और समानुपात धूर्त, उसके बाद चलाक जो होता है आपका वो आपका लोमड़ी से हो जाएगा। चलाक जो संबंध हो जाएगा आपका लोमड़ी जो है, ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत में भाषाई आधार पर गठित राज्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन में तेलुगु भाषाई के लिए लोगों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश को राज्य बनाया गया था। भाषाई आधार पर तेलुगु को जो है भाषाई लोगों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश जो है उन्नीस सौ तिरपन में आपका राज्य बनाया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय हरित, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की, न्यायाधिकरण की जो है स्थापना है वो आपका 2010 ईस्वी में की गई थी। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की जो स्थापना हुई थी वो आपका 2010 ईस्वी में हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अधिक लवण वाले विलयन में, अधिक लवण वाले विलयन में एक कोशिका को रखने पर वह सिकुड़ जाती है, क्यों? कि अधिक, अधिक जो है आपका अधिक लगन लवण वाले विलयन में एक कोशिका को रखने पर वह स्वीकार जाती है, क्योंकि जल जो है बाह्य परासरण के कारण बाहर निकलता है, जल जो है बाह्य परासरण के कारण बाहर निकलता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है श्वसन क्रियाओं को नियंत्रित करता है? मानव जो है मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है श्वसन क्रियाओं को नियंत्रित करता है? तो आपका पॉन्स भाग जो है मानव के श्वसन क्रियाओं को नियंत्रित करता है। आपका जो मस्तिष्क का जो पॉन्स भाग होता है वही आपका श्वसन क्रियाओं को नियंत्रित करता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस वर्ष तक मंगलयान टू का जो है लॉन्च जो है वो अपेक्षित है? तो 2024 तक मंगलयान टू का जो है लॉन्च जो है वो अपेक्षित है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश में, निम्नलिखित में से किस देश में जो है तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप का जो है आयोजन किया जाएगा? तो आपका अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, इनमें से सभी में दोस्तों तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व जो है कप का आयोजन किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बॉन कनेक्शन जो संबंधित है, बॉन कन्वेंशन जो संबंधित आपका वन्य जीवों की प्रवासी जातियों के संरक्षण से, बॉन आपका कन्वेंशन जो संबंधित है वन्य जीव की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से, आपका बी जो है राइट आंसर है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वे हिंद की जो लड़ाई है निम्नलिखित में से किनके बीच हुआ था? बाई हिंद की जो लड़ाई थी आपका दोस्तों मोहम्मद गजनवी और आनंदपाल के बीच में हुआ था। बाई हिंद की जो लड़ाई हुई थी वो आपका मोहम्मद गजनवी और आनंदपाल के बीच में हुआ था। तो आपका ऑप्शन डी जो है दोस्तों राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अकबर ने इबादत खाना का निर्माण जो है कहाँ पे करवाया था? तो अकबर ने इबादत खाना का निर्माण जो है फतेहपुर सिकरी में करवाया था। अकबर ने इबादत खाना का जो निर्माण कराया था फतेहपुर सिकरी में करवाया था। तो आपका ऑप्शन सी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Choose the correct meaning of the idiom given below. आपका जो इडियम दिया हुआ उसका जो करेक्ट आंसर है कि स्प्लिम द बीम्स, इसका जो मीनिंग हो दोस्तों आपका हो जाएगा टू रिवील द सीक्रेट, यानी कि आपको जो है रहस्य को क्या करना, प्रकट करना, स्पिल द बीम्स का ये आपका इडियम है, इडियम्स है। तो आपका ऑप्शन ए जो है दोस्तों राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किताब पढ़ाई जाने को है, तो इसका आपको ट्रांसलेशन बनाना है। तो the book is to be taught, यह जो है किताब पढ़ाई जाने को है, इसका जो सही ट्रांसलेशन है the book is to be taught. तो आपका ऑप्शन ए जो है वो आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दिए गए पैटर्नों को ध्यान से पूर्वक भरे और खाली जगह को भरे। तो दोस्तों इसमें जो लगा है सिक्स गुना एट करके आपको जो गुना किया है वही आपको घटा देंगे तो आपका मान आ जाएगा चालीस। उसी तरह आप इक्कीस गुना अगर पच्चीस करते हैं, उसमें अगर पच्चीस आपको घटाते हैं दोस्तों तो आपका मान आ जाता है पाँच सौ। उसी तरह दोस्तों आपको चौदह गुना सात करना है और उसमें सात घटाना है तो अंठानवे में अगर सात घटाते हैं तो आपका इक्यानवे जो है दोस्तों राइट आंसर आ जाता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है मैथ है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। हमारे सौर परिवार के संदर्भ में, हमारे सौर परिवार के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो दोस्तों मंगल जो है आपका जेबियन ग्रह नहीं है, जबकि मंगल ग्रह को पार्थिव ग्रह कहते हैं। मंगल ग्रह को कौन सा ग्रह कहते हैं? पार्थिव ग्रह कहते हैं। आपका जेबियन ग्रह नहीं है, मंगल ग्रह को पार्थिव ग्रह कहते हैं, इसीलिए आपका ऑप्शन डी जो है वो आपका असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अधिक ऊंचाई वाले, अधिक ऊंचाई वाली जगहों पर ऑक्सीजन का आंशिक दबाव सतही स्थानों से कम होता है, अतः इन जगहों पर रहने वाले लोगों एवं आरोहकों के रुधिर और ऊतकों में ऑक्सीजन की सांद्रता जो है निम्न हो जाती है। इसके कारण आरोहक जो है कमजोर होता हो जाते हैं, स्पष्ट सोच नहीं पाते। इन लक्षणों को जो है आप दोस्तों एनोक्सिया के नाम से जाना जाता है। इन, इन लक्षणों को दोस्तों एनोक्सिया कहा जाता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है कि फास्फोरस का जो अपरूप है वो निम्नलिखित में से कौन है? फास्फोरस का जो अपरूप है वो दोस्तों आपका इनमें से सभी है। श्वेत फास्फोरस भी फास्फोरस का अपरूप है, लाल फास्फोरस भी है, काला फास्फोरस भी फास्फोरस का अपरूप है। तो आपका ऑप्शन डी जो है इनमें से सभी आपका फास्फोरस का अपरूप है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न देशों को सही जो आरोही क्रम है सबसे जो क्षेत्रफल हो जाएगा दोस्तों आरोही क्रम यानी कि सबसे जो सबसे कम होगा कजाकिस्तान का, उसके बाद ज़्यादा अर्जेंटीना, उसके बाद भारत, ऑस्ट्रेलिया का सबसे जो क्षेत्रफल की दृष्टि से देश जो है वो आपका ऑस्ट्रेलिया है। तो आपका ऑप्शन सी जो है दोस्तों राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है कि अंतर्राज्यीय संबंध के संदर्भ में, अंतर्राज्यीय संबंध के संबंध में कौन सा कथन जो है आपका वो सत्य है? तो संविधान के नौवें भाग में अनुच्छेद दो सौ तिरसठ शामिल है, जिनमें कि अंतर्राज्यीय परिषद से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। ये आपका कथन जो है बिल्कुल गलत है, तो केवल दो ही आपका गलत कथन दिया गया है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 338 का को जो है किससे संबंधित है? भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 338 का को जो संबंधित है वो आपका दोस्तों राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 338 का को जो संबंधित है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नीचे दिए गए आपका नीचे दी गई आकृति में दिखाए गए दिखाए गए चित्र के अनुसार जो है चित्र के अनुसार कागज को मोड़कर काटने तथा खोलने के बाद वह किस उत्तर आकृति जैसा दिखाई होगा? तो दोस्तों आपका ऑप्शन डी जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि मेरे घर से राजू का घर जो है दो किलोमीटर दूर है। मेरे घर से राजू का घर जो है दो किलोमीटर दूर है। इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो दोस्तों मेरे दूर से राजू का जो घर है वो दोस्तों इसमें अपादान कारक लगा हुआ है। मेरे घर से राजू का घर जो है दो किलोमीटर है, तो इस वाक्य में अपादान कारक है। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप जो है क्या कहलाता है? भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो दोस्तों आपका होन्शू कहलाता है। आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा सबेरा योजना चलाया जा रहा है? निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नया सबेरा योजना जो है चलाया जा रहा है? तो दोस्तों अल्पसंख्यक मंत्रालय द्वारा अल्पसंख्यक मंत्रालय द्वारा नया सबेरा योजना जो है आपका चलाया जा रहा है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि एक रिपोर्ट के अनुसार एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व के शीर्ष पचास महानतम स्थानों में भारत के कौन से दो स्थान को शामिल किया गया है? तो दोस्तों आपका लद्दाख और मयूरभंज को शामिल किया गया है महानतम स्थानों में। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि जटिल खाद्य पदार्थ जटिल खाद्य पदार्थों को सरल पदार्थों में परिवर्तित होना किस प्रक्रम से संबंधित है? जटिल खाद्य पदार्थों को सरल पदार्थों में परिवर्तित होना आपका पाचन से संबंधित है। जटिल खाद्य पदार्थों को सरल पदार्थों में परिवर्तित जो होना है वो पाचन प्रक्रम से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है? निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जो है रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है? तो विटामिन सी जो है रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है। तो आपका ऑप्शन विटामिन सी जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा ऊतक है जो मुड़ने तथा हिलने डुलने के प्रति तनन शक्ति प्रदान करता है? निम्नलिखित में वह कौन सा ऊतक है जो मुड़ने मुड़ने हिलने डुलने के प्रति जो है तनन शक्ति प्रदान करता है? तो आपका कोलेनकाइमा जो है ये मुड़ने हिलने डुलने के प्रति जो है तनन शक्ति जो है प्रदान करता है। तो आपका कोलेनकाइमा जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संप्राय मैदान संबंधित है। आपका जो संप्राय मैदान है वो किससे संबंधित है? तो दोस्तों आपका जो संप्राय मैदान है वो आपका ऑप्शन सी नदी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यदि किसी पिंड पर यदि किसी पिंड पर लगने वाला नेट बाह्य बल शून्य है तो उसका त्वरण शून्य होता है। शून्येतर त्वरण केवल तभी हो सकता है जब पिंड पर कोई नेट बाह्य बल लगता हो। तो यह जो है निम्न में से किससे संबंधित है? यह दोस्तों न्यूटन के प्रथम गति नियम यानी कि जड़त्व का नियम से संबंधित है कि जब उसका बाह्य बल शून्य हो तो उसका त्वरण भी क्या होगा? शून्य होगा। तो आपका ऑप्शन न्यूटन के गति के प्रथम नियम से ही आपका संबंध है। तो आपका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि घर्षण जो है एक दूसरे के संपर्क में रखी दो वस्तुओं के पृष्ठों के बीच डैश का विरोध करता है। कि घर्षण जो है एक दूसरे के संपर्क में आने पर रखी जो दो वस्तु के पृष्ठों के बीच वो जो है गति का क्या करता है? विरोध करता है। गति का क्या करता है? विरोध करता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि वस्तु एवं सेवा कर, वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी में निम्नलिखित में कौन सा कर शामिल नहीं किया गया है? वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी में निम्नलिखित में कौन सा कर शामिल नहीं किया, किया गया है? तो आपका बॉर्डर शुल्क, सीमा शुल्क जो होता है उसको वस्तु एवं सेवा कर में शामिल नहीं किया गया है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन जो है ध्रुवों के अतिरिक्त विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? निम्नलिखित में जो है कौन ध्रुवों के अतिरिक्त विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर जो है? तो दोस्तों फेडचेनको जो है विश्व का सबसे बड़ा क्या है? ग्लेशियर। आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत सरकार ने सिकल मेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य रखा लक्ष्य जो है रखा है? कि निम्नलिखित में किस वर्ष तक भारत सरकार ने सिकल मेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? तो दो हज़ार सैंतालीस ईस्वी तक भारत सरकार ने सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन का जो है लक्ष्य रखा है। तो आपका ऑप्शन दो हज़ार सैंतालीस जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में बांग्ला महोत्सव का आयोजन किया जाता है? तो आपका मेघालय में बांग्ला महोत्सव का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? निम्नलिखित में किसे जो है बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ऋतुराज अवस्थी को बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपका ऑप्शन ऋतुराज अवस्थी जो है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से मुगल शासन व्यवस्था में कौन सा शाही जो है दस्तावेज नहीं था? निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से मुगल शासन व्यवस्था में कौन सा शाही दस्तावेज नहीं था? तो दोस्तों आपका खुतबा जो है ये दस्तावेज आपका मुगल शासन व्यवस्था में शाही दस्तावेज आपका खतुबा जो है वो आपका नहीं था। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। टीपू सुल्तान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो टीपू सुल्तान जो थे एक नए कैलेंडर को जारू की, जारी किया गया था और पैदावार का एक तिहाई हिस्सा भू राजस्व के रूप में लेता था। कौन? टीपू सुल्तान, जो कि हैदर अली का बेटा था। और आंग्ल चतुर आंग्ल युद्ध के समय टीपू सुल्तान की श्रीरंगपट्टनम में मृत्यु हो जाती है और इसने जो है एक नए कैलेंडर को लागू किया था। पैदावार का एक तिहाई हिस्सा भू राजस्व के रूप में लेता था। आपका ऑप्शन केवल टू और थ्री जो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस आंदोलन को निम्नलिखित में से किस आंदोलन को गांधी जी ने हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर जाना जाना जो जो आगे सौ वर्षों तक नहीं मिला मिलेगा। निम्नलिखित में से किस आंदोलन को गांधी जी ने हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर जाना जो आगे जो है सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा? तो ऐसा दोस्तों खिलाफत आंदोलन जो है उसने किया था। खिलाफत आंदोलन आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यमुना नदी की निम्नलिखित में सहायक नदियों पर विचार कीजिए जो पश्चिम से किधर की ओर बहती है, पश्चिम से पूर्व की ओर हो। तो सबसे पहले आपका चंबल नदी आता है, उसके बाद दोस्तों सिंध नदी, उसके बाद आपका बेतवा नदी, उसके बाद दोस्तों आपका केन नदी आता है। तो एक दो यानी कि आपका जो ऑप्शन है ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही है कि यमुना नदी की सहायक जो नदी है सबसे पहले आपका चंबल नदी है, सिंध नदी है, बेतवा नदी, उसके बाद आपका केन नदी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक विद्यमान राज्य की सीमा एक विद्यमान राज्य की सीमा को परिवर्तित कर एक नवीन राज्य बनाने की दृष्टि से तीन उपकरणों की आवश्यकता होती है, वे कौन कौन से हैं? कि एक विद्यमान राष्ट्र की सीमा को परिवर्तित कर एक नवीन राज्य बनाने की दृष्टि से तीन उपकरणों की आवश्यकता होती है, वे कौन कौन होते हैं? तो राष्ट्रपति, संसद तथा राज्य का विधानमंडल होते हैं। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अंतर्गत घोषित किया जाता है? भारत में जो राष्ट्रपति, राष्ट्रपति शासन जो है तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के तहत अंतर्गत घोषित किया जाता है। भारतीय संविधान में जो राष्ट्रपति शासन होता है तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के अंतर्गत घोषित किया जाता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है और सी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? निम्नलिखित में कौन सी नदी जो है रिफ्ट घाटी या, या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? तो दोस्तों आपका नर्मदा नदी और ताप्ती नदी जो है रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है। तो आपका ऑप्शन नर्मदा और ताप्ती जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा, निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है जारी किया जाता है? तो डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जो है glow-, global gender gap index जारी किया जाता है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार, वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस राज्य में मैंग्रोव वन क्षेत्रों की सर्वाधिक वृद्धि जो है वो दर्ज की गई है? तो दोस्तों ओडिशा में ये सर्वाधिक वृद्धि, वृद्धि, वृद्धि जो है दर्ज की गई है। तो आपका ऑप्शन ओडिशा जो है आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि हाल ही में जारी फो-, फोर्ब्स जो अरबपति सूची में मुकेश अंबानी को विश्व में कौन सा स्थान मिला है? तो मुकेश अंबानी को नौवां स्थान मिला है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो दोस्तों आपका परागकणों के पुंकेसर से वर्तिकाग्र तक हस्तांतरण जो है परागकण कहलाता है। पपीता और तरबूज जो है एकलिंगी पुष्प के उदाहरण है। तो आपका केवल दो और तीन जो है वो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फ्यूबोनो ब्यूबोनिक जो है, ब्यूबोनिक प्लेग का जो वाहन कीट है वो क्या कहलाता है? ब्यू, ब्यूबोनिक प्लेग का जो वाहक कीट कहलाता है वो जीनोप्लिस्ला कहलाता है। ब्यूबोनिक प्लेग का जो वाहक कीट है वो दोस्तों आपका जीनोप्लिसला कहलाता है। तो आपका जीनोप्लिसला जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूची वन को सूची टू से आपको सुमेलित करना है। चाय वर्षा जो खेती होती है, चाय वर्षा मानसून पूर्व जो वर्षा होती है वो आपका असम में होता है। चाय वर्षा जो है असम में होता है और नॉर्वेस्टर जो है आपका उड़ीसा में होता है और चेरी ब्लासम जो है आपका कर्नाटक में होता है दोस्तों। और काल बैसाखी जो है पश्चिम बंगाल से संबंधित है। काल बैसाखी पूर्व मानसून वर्षा जो है वो आपका पश्चिम बंगाल का है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है 2023 भारतीय विजेता आर रवि कन्नन किस क्षेत्र से संबंधित है? हाल ही में जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 भारतीय विजेता आर रवि कन्नन को दिया गया है वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो वो दोस्तों चिकित्सा, चिकित्सा जो है चिकित्सा क्षेत्र से जो है संबंधित थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो है अवार्ड मिला है? तो राम राजकुमार राव को जो है अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में जो है अभिनेता का अवार्ड जो है मिला है राजकुमार राव को। तो आपका ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में भारत सरकार द्वारा, हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार के चावल का निर्यात पर जो है प्रतिबंध लगा दिया है? हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार के चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा लिया है? तो आपका जो गैर बासमती चावल है उस पे आपका हाल ही में भारत सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस जनगणना दशक में लिंगानुपात में सबसे अधिक जो है गिरावट, गिरावट की दर्ज की गई है? तो 1961 से 1971 के बीच में आपका जो है जनगणना दशक में गिरावट दर्ज की गई है 1961 से 1971 के बीच में। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका जो वंशधारा जल विवाद है वो आपका उसमें जो है राज्यों की संख्या कितनी है? तो वंशधारा, वंशधारा जल विभाग में राज्यों की जो संख्या है वो आपका दो राज्य की शामिल है, जबकि महादाई में आपका तीन राज्य शामिल है और गोदावरी में दोस्तों गोदावरी में आपका पांच राज्य शामिल है और नर्मदा में जो जल विवाद में शामिल राज्यों की संख्या है वो आपका इसमें चार राज्य शामिल है। तो आपका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि कार्बनिक यौगिक, कार्बनिक यौगिकों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर आपको जो है विचार करना है। तो कार्बनिक यौगिक जो होते हैं कार्बन एवं हाइड्रोजन से बनने वाला अन्य यौगिक एथेन है जिसका सूत्र क्या होता है, सी टू एच सिक्स है। और कार्बन की शेष संयोजकता को संतुष्ट करने के लिए हाइड्रोजन के परमाणुओं का उपयोग करते हैं। तो केवल एक और केवल एक और तीन जो है आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन जो है सही नहीं है? निम्नलिखित में कौन जो है आपका सही नहीं है? तो गेल लुसेक का नियम जो है आयतन मात्रा से संबंध में, गेलुसेक का नियम जो है ये आयतन मात्रा संबंध नहीं है, आयतन मात्रा से संबंध नहीं है। जबकि बॉयल्स का नियम में दाब आयतन संबंध है, चार्ल्स का नियम में टेम्परेचर आयतन संबंध है, गेलुसेक में आयतन मात्रा संबंधित नहीं है। तो आपका ऑप्शन, आपका जो ऑप्शन है सी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है स्वविनियोजक सेकी स्ट्रीम जो होता है, स्वविनियोजक जो है क्या है आपका? स्वविनियोजक जो है वो आपका क्या है? तो ये तांबा, लोहा आदि धातुओं के साथ जटिल आयन का निर्माण करते हैं। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि भारत में आपराधिक मामलों का सबसे बड़ा जो न्यायालय है वो कौन सा है? कि भारत में सबसे बड़ा आपराधिक मामलों का सबसे बड़ा जो न्यायालय है वो आपका उच्च न्यायालय, आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर।
अगले सर है।
क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि महिलाओं की गरिमा प्रभावित करने वाले आचरण जैसे कि गालियां देना, अश्लील गाना आदि के संबंध में भारतीय दंड जो है संहिता के किस धारा में प्रावधान है? तो दोस्तों ऐसा धारा दो सौ चौरानवे में ऐसा प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हेपेटिक्स, हैप्टिक्स जो है एक अवाचिक संप्रेषण का रूप है जिनका उपयोग किसमें होता है? तो हेप्टिकस जो होता है, हेप्टिकस एक अवाचिक संप्रेषण का रूप है जिसका उपयोग जो है स्वप्रेषण हेतु स्पर्श करने में होता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषक हैजा जैसी जल जो है जन्म बीमारियों का स्रोत होता है? निम्नलिखित में कौन सा जल प्रदूषक जो है हैजा जैसी जल जन्म बीमारियों का स्रोत होता है? तो आपका जो गंदा पानी होता है वो हैजा जैसी जल जन्म बीमारियों का स्रोत होता है। तो आपका ऑप्शन गंदा पानी जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। शब्दों के अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाइयों का अनुभव करने का संबंध जो है किससे है? कि शब्दों के अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाइयों का अनुभव करने का संबंध जो है वो आपका, वो आपका डिसलेक्सिया से है। किससे है? डिसलेक्सिया से है। तो आपका ऑप्शन डिसलेक्सिया जो है वो आपका ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सामाजिक स्तरीकरण का क्या अर्थ होता है? सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ होता है कि समाज का समाज का जो सामाजिक स्थिति के अनुसार क्या हो, विभाजन हो। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ होता है कि समाज का सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन हो। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मनोहर शब्द शब्द में कौन सी संधि है? तो मनोहर शब्द में आपका विसर्ग संधि है। मनोहर शब्द में आपका विसर्ग संधि है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंग्रेजों ने राजघाट की संधि किनके साथ की थी? अंग्रेजों ने राजघाट की संधि जो है होलकर के साथ की थी। अंग्रेजों ने राजघाट की जो संधि थी वो होलकर के साथ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बनारस में केंद्रीय बनारस में केंद्रीय हिंदू विश्व हिंदू विद्यालय की स्थापना किनके द्वारा किया गया था? तो बनारस में केंद्रीय हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना जो है एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। तो आपका ऑप्शन एनी बेसेंट जो है वो आपका बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा उसको मिलान कीजिए। तो दोस्तों सदन के सदन के नेता के आग्रह पर लोकसभा अध्यक्ष गुप्त बैठक जो है बुला सकता है और लोकसभा अध्यक्ष का यह कर्तव्य है कि गणपूर्ति कोरम के अभाव में सदन को स्थगित कर दे। तो आपका ऑप्शन एक और दो जो है दोनों आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1971 के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधित कर दिए गए प्रावधानों पर आपको विचार करना है। तो दोस्तों संसद को यह भी अधिकार है कि वह संविधान के किसी भी हिस्से को, चाहे वह मूल अधिकार हो, संशोधन कर सकती है और राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक संशोधन विधेयक को मंजूरी दी जानी जरूरी है। तो आपका ऑप्शन सी जो है एक और दो जो है दोनों आपका जो कथन है वो बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि तूफानी चालीसा, तूफानी जो आपका चालीसा है के बारे में आपको निम्नलिखित कथनों पर फिर से विचार करना है। तो तूफानी जो है वे दक्षिण गोलार्ध के महासागरों में पाए जाने वाले शक्तिशाली पश्चिमी पवन है और पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाले शक्तिशाली वायु प्रवाह का कारण जो है विषुवत वृत्त से दक्षिणी ध्रुव का और विस्थापित हो रही वायु और पृथ्वी के घूर्णन का संयोजन तथा वातरोधों की तरह कार्य करने वाले भूसंहितियों का आधिक्य होना है। तो आपका ऑप्शन ए जो है और बी जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से बिहार के किस व्यक्ति को, निम्नलिखित में से बिहार के किस व्यक्ति को वर्ष 2023 का पद्मश्री पुरस्कार नहीं दिया गया है? निम्नलिखित में बिहार के किस व्यक्ति को 2023 का पद्मश्री पुरस्कार जो है आचार्य चंद नाजी को जो है नहीं दिया गया है? तो आपका ऑप्शन ए जो है आचार्य चंद नाजी जो है इसको पद्मश्री का पुरस्कार 2023 में नहीं दिया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना का जो है शुरुआत किया गया है? निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा Shakti smart Shakti smart card योजना का शुरुआत किया गया है आपका कर्नाटक राज्य के द्वारा शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना का शुरुआत किया गया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कहां पर भारत में बच्चों के लिए पहला कैंसर अस्पताल बनेगा? तो वो आपका जो है पटना में दोस्तों आपका भारत में बच्चों के लिए कहां पर जो है कैंसर अस्पताल बनेगा? वो आपका बिहार की राजधानी पटना में बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि एक किलोवाट बराबर एक किलोवाट बराबर एक किलोवाट घंटा बराबर दोस्तों आपका तीन पॉइंट छः गुना दस पर पावर छः जूल होता है। तीन पॉइंट छः गुना दस पर पावर छः जो है जूल एक किलोवाट घंटा बराबर होता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी पदार्थ की अवस्था किसी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन की अवधि में ऊष्मा की मात्रा का प्रति एकांक द्रव्यमान हस्तांतरण उस पदार्थ की इस प्रक्रिया के लिए डैश कहलाती है। तो वो दोस्तों आपका गुप्त ऊष्मा कहलाती है। तो आपका गुप्त ऊष्मा जो है बिल्कुल सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्या आप मुझे भी क्या आप मुझे मुझे जो है एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पृथक जो है मताधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वे शरारत छोड़ गए हैं। निम्नलिखित में किसने उपयुक्त वाक्य को संविधान सभा के बहस में कहा था कि क्या आप मुझे जो है एक स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पृथक मताधिकार हो, अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वे शरारत छोड़ गए हैं। निम्नलिखित में किसने उपयुक्त वाक्य को संविधान सभा के बहस में कहा था? तो सरदार पटेल ने ऐसा कहा था। तो आपका ऑप्शन सरदार पटेल जो है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि 1905 में खूनी रविवार की घटना हुई थी। 1905 में खूनी रविवार की घटना हुई थी और 2 मार्च 1917 को जार द्वारा पद त्याग किया गया था और मार्च 1918 में ब्रेस्ट खिलाफ ब्रेस्ट जो है लिटोवस की संधि हुई थी और 24 अक्टूबर 1917 को बोल्शेविक विद्रोह समाप्त हुआ था। सॉरी दोस्तों समाप्त नहीं, 24 अक्टूबर 1917 को बोल्शेविक विद्रोह हुआ था। तो आपका ऑप्शन ऑप्शन सी जो है इस तरह से आपको मिलाना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें भी जो दोस्तों मैग्नीज खनिज का जो उत्पादन राज्य है वो आपका कौन सा है? तो मैग्नीज जो है आपका उड़ीसा में है। जिप्सम जो है, जिप्सम दोस्तों आपका राजस्थान में है। चूना पत्थर जो है आपका कर्नाटक में है। मैग्नेसाइट जो है उत्तराखंड का प्रमुख राज्य है। खनिज जो मैग्नीज खनिज जो है कौन सा उत्पादन राज्य में होता है? उड़ीसा में होता है। जबकि जिप्सम जो आपका राजस्थान में है, चूना पत्थर आपका कर्नाटक में होता है और दोस्तों आपका मैग्नेसाइट जो है वो आपका उत्तराखंड का पर उत्तराखंड में होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रकाश किरणें प्रकाश किरणें सरल रेखा में चलती है। प्रकाश किरणें जो होती है वो सरल रेखा में चलती है, लेकिन किसी प्रकाशिक तंतु से वे टेढ़े मेढ़े पथ से होकर गुजर सकती है। इसका कारण यह है कि जैसे ही जैसे ही किरण तंतु से गुजरती है तो उत्तरोत्तर पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या हो जाते हैं, घटित हो जाते हैं। प्रकाश किरणें जब सरल रेखा में चलती है लेकिन उसी प्रकाशिक तंतु से जैसे वे टेढ़े मेढ़े पथ से होकर गुजरती है तो इसका कारण यह है कि जैसे ही किरण तंतु से गुजरती है उत्तरोत्तर व पूर्ण आंतरिक परिवर्तन जो है घटित कर घटित हो जाते हैं। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। करेंसी नोटों में करेंसी नोटों में जालसाजी की पहचान करने के लिए निम्नलिखित में कौन सी तरंगों का जो है प्रयोग किया जाता है? करेंसी नोटों में करेंसी नोटों में जालसाजी की पहचान करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो करेंसी नोटों में आपका जो जालसाजी की पहचान करने के लिए पराबैंगनी तरंगों का जो है प्रयोग किया जाता है। तो आपका ऑप्शन पराबैंगनी तरंग पराबैंगनी तरंगे जो है वो बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। यह किसने कहा था कि न्यायिक जो सक्रिय सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? यह किसने कहा कहा कि न्यायिक सक्रियवाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? न्यायमूर्ति एम एस आनंद ने ऐसा कहा कि न्यायिक सक्रियवाद को न्यायिक जोखिमवाद जो है नहीं होना चाहिए। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा आर्टिकल केंद्रीय सतर्कता आयोग से वर्णन करता है? तो इनमें से कोई आर्टिकल आपका केंद्रीय सतर्कता आयोग से वर्णित नहीं है। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर है। आपका अगला जो क्वेश्चन है वो मैथ का है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं, आप लोग इसको बना लीजिएगा। निम्नलिखित में से किसे निम्न में से किसे मानव विकास सूचकांक एसडीआई की गणना में सम्मिलित नहीं, नहीं किया गया है? सामाजिक असमानता को सामाजिक असमानता को मानव विकास सूचकांक एसडीआई में जो है सम्मिलित नहीं किया गया है। तो आपका ऑप्शन सामाजिक असमानता जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सूची वन को सूची टू से मिलाना है। गन्ना जो है आपका, गन्ना का दूसरा नाम आप कह सकते हैं, गन्ना जो है इक्षु से संबंधित है। चावल जो है, चावल दोस्तों आपका व्रीहि से संबंधित है। मूंग जो है, मूंग जो है उसको मृदक भी कह सकते हैं और जो को यव भी कह सकते हैं। तो दोस्तों गन्ना को आप इक्षु भी कह सकते हैं, चावल को आपको व्रीहि कहना है, मूंग को मृदक और जो को आप यव कह सकते हैं। तो इस तरह आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि किस ग्रंथ में उल्लेख है कि बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था? किस ग्रंथ में उल्लेख है कि बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर जो है मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था? तो बुद्ध घोष की समंत पासादिका में ऐसा है कि बिहार के सॉरी दोस्तों बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने अवंती जनपद जो है जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया था। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रसन्न बोध जो है किसे कहा जाता है? प्रसन्न बोध जो है आपका शंकर को कहा जाता है। प्रसन्न बोध जो है शंकर को कहा जाता है। तो आपका ऑप्शन सी जो है शंकर जो है आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्लवमान जीन, जिसे हम जंपिंग जीन के नाम से जानते हैं, के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने दिया था? तो बारबरा मैक्लिंटॉक ने दिया था। प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादक जो है बारबरा मैक्लिंटॉक ने दिया था। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सूची वन को सूची टू से मिलाना है। आपका जो संकटापन्न श्रेणी जो है लाल डाटा पुस्तक में प्रस्थित है। तो दोस्तों आपका जो संकटापन्न है वो दोस्तों आपका लाल पत्र में सम्मिलित है। संकटापन्न जो है लाल पत्र में संबंधित है। आपका सुबेदय जो है अंबर पत्र में सम्मिलित है और आपका दुर्लभ जो है श्वेत पत्र से संबंधित है। आपका जो है संकट से बाहर जो है हरित पत्र से संबंधित है। इस तरह से आपका option, option number, option number दोस्तों आपका ए जो है वो आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सार्थक क्रम आपको लिखना है। निम्नलिखित में से शब्दों को सार्थक क्रम में लिखिए। तो सबसे पहले आपका हिम नदी हो जाएगा जो कि ग्लेशियर में है। उसी तरह आपका नदी का नाला हो जाएगा दूसरा नदी का, उसके बाद आपका जो है नदी, नदी जो है, उसके बाद दोस्तों आपका समुद्र है, उसके बाद आपका महासागर। तो सबसे पहले आपका हिम नदी, उसके बाद ग्लेशियर, न, सॉरी दोस्तों हिम नदी, नदी का नदी, समुद्र, उसके बाद महासागर। तो आपका आंसर जो है फोर टू, आपका जो आंसर है दोस्तों बी नंबर जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूची वन को सूची टू से मिलाइए। तो मेथनोइक जो अम्ल होता है, मिथेनोइक जो अम्ल होता है वो आपका चींटी के डंक में पाया जाता है। एथेनोइक जो अम्ल होता है वो सिरका में अम्ल में पाया जाता है। सिरका में एथेनोइक अम्ल या एसिटिक अम्ल होता है। ब्यूटराइक अम्ल जो है दुर्गयुक्त मक्खन में होता है और कार्बनिक अम्ल जो है शीतल पेय एवं सोडा वाटर में होता है। तो आपका ऑप्शन इस तरह से सी जो है वो आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन जो है कि भूस्थानिक प्रौद्योगिकी, भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का उपयोग निम्न में से किसमें होता है? तो भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का उपयोग जो है आपका वेब क्लाइड में, नौवहन में, उपग्रह सुंदर संवेदन में, उपरोक्त में से सभी में भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का उपयोग जो है किया जाता है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन जो है विंबलडन 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता है। जो 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता है वो आपका कार्लोस अल्कराज जो है 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। भारत सरकार द्वारा बाजरा की फसल पर 2023-24 के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में प्रति क्विंटल जो है कितना रुपया की वृद्धि की है? तो डेढ़ सौ रुपया की वृद्धि किया है। तो 2023-24 के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में प्रति क्विंटल जो है 150 रुपया की वृद्धि की गई है। तो आपका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? निम्नलिखित में कौन सा जिला जो है बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? तो आपका कटिहार जिला जो है बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। कचिपुड़ी कुचिपुड़ी जो है किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य शैली है? तो आंध्र प्रदेश का आंध्र प्रदेश का जो शास्त्रीय नृत्य शैली है वो आपका कुचिपुड़ी है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। कर मत दो का नारा किसने दिया था? तो कर मत दो का नारा सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा दिया गया था। कर मत दो का नारा सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हुक शब्द का प्रयोग जो है किया जाता है। हुक शब्द का प्रयोग क्रिकेट में किया जाता है। हुक शब्द का जो प्रयोग होता है वो क्रिकेट में किया जाता है। तो आपका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ पर स्थित है? वर्षा वन अनुसंधान संस्थान आपका जोरहाट में स्थित है। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान जो है आपका जोरहाट में स्थित है। तो दोस्तों bihar daroga का आपका मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर छः का जो है वीडियो आपके आपका समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तब दोस्तों आपको शेयर करना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।